मुझाज़ कर देख रहे हैं सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ आप देख रहे हैं हर्यान के समाचार समाचारों की शुरुआ से पहले एक नजराज के मुखे सुर्ख्यों पर 20 माई को सिल्सा पहुंचेंगे यूपी के मुख्यमंत योगितिनाद सिल्सा लोगसबा में भाजपा के लिए वोट मांगेंगे योगी चुना पर चार को फान देने की कोशिश हर्याना के स्यासी रन में पियाम मोदी अंबाला से भरेंगे उंकार कल अंबाला में विजे संकल प्रैली को संबोदी करेंगे पियाम हर्याना में लोगसबा की 10 सिटो पर 25 माई को वोटिंग हर्याना सरकार ने नई एकसाइज पोलिसी को दी मंजूरी हर्याना में महंगी होगी शराब विदेशी शराब के दामों में चार से पांच फीज दी तक की बड़ोतरी और अब समचर विस्तार से लोगसबा चुनाव में भाचपा जहां परधान मंतरी निरेंदर मोदी को तीसरी बार परधान मंतरी बनाने की मांग के साथ मैदान में डटी हुई है और वहीं कॉंग्रेस सता विरोधी लहर के सहारे ही अपनी नईया पार लगाने की कोशिश कर रही है ऐसे में चुनाव परधार के आखिरी सता में सबी पार्टियां जोर लगाएंगी इस इकराम में सिसल अखसवा शेतर में अब बड़े स्टार परचार कोंग की चुनाव परचार में एंट्री हो गई है भाचपा परधाशी डाक्टर एशोब कवर के समर्थन में परचार के लिए उत्तर परधेश के मुख्यमंद्री योगे तिनाद 20 मई को सिर साप महँचेंगे यहां वैं उनके समर्थन में जनसबा को संबोदित करेंगे कई दिनों से परचार अभ्यान चलने के बावजूद इस बार अभी तक महौल में जबरधस उचाल जैसी रिस्तिती नहीं बन पाई थी इसके लिए भाचपा के स्टार परचारक माने जाने वाले सीम योगे तिनाद को अब हर्याना बुलाने की तियारी है ऐसे में चुनापरचार के अखिरी सब्ता में सभी पार्टियां जोर लगाएंगे स्टार परचारकों के सहरे चुनापरचार को उफान देने की कोशिश रहेगी हर्याना में लोकसबा की 10 सीटों पर 25 मई को वोटिंग होनी है हर्याना के सियासी रन में परधान मंतरी नरेंदर मोदी अंबाला से हुंकार भरेंगे कलंबाला शहर के पुलिस लाइन में परधान मंतरी नरेंदर मोदी विजे संकल प्रैली को संबोधित करेंगे इस रैली को सफल बनाने के लिए हर्याना के क्रिशी मंत्री कावरपार गुर्जर निर्भी जी जान से लगे हुए हैं क्रिशी मंत्री ने जोका दे विधान सबा के गावा और शहर की कई कलोनियों में जाकर परधान मंत्री के रैली के लिए सबी को ने उता दिया वहीं कारेकरताओं और भाजपर पतादिकारियों के साथ बैठा कर उनकी ड्यूटियां लगाई गई मीडिया से बाचित करते हुए कृशी मंत्री कवरपार गुर्जा ने कहा कि प्रधान मंत्री की रैली को लेकर तैयारियां पूरे जोरो शोरो से की गई है इस रैली को लेकर कारेकरताओं से लेकर जुनता तक में सभी में उसा है ये रैली अभूद पूरव और एत्यास इक रैली होगी हरेना सकार ने नई एक साइस पूलिसी को मनजूरी दे दी है इसके तहत विदेशी शराब के दामों में चार से पांच फिस दी तक की ब्रोतरी होने वाली है जबकि देशी शराब की बोतल करीब चार उपए तक महंगी होगी ये बदला बारा जूंद उज़र चोवी से लाग होंगे क्योंकि पुराने पॉलिसी इसी तारिक तक परभावी रहेगी पतानी की कैबनेट मीटिंग में तैह हुआ है कि परदेश में अब शराब के ठेके किसी गाउं से पचास मीटर दूर खोले जा सकेंगे वहीं कोई भी बार राद बारा बज़े के बाद नहीं खुलेगा हर्याना में अधिक्तम आरक्षन सीमा से पार रिजर्वेशन को लेकर पंचाब हर्याना हाई कोट ने परदेश सिरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है इस पाबत याचिका दाखिल करते हुए संस्ता यूथ फोर एक्वालिटी ने बताया कि सुप्रिम कोट की कई पीठ और स्विधानिक पीट तैय कर चुकी है कि आरक्षन की कुल सीमा 50 पिशे से अधिक नहीं हो सकती हरेना में अरक्षन 50 पिशे से अधिक होने को चुनोती देने वाली जनहीत याचिका पर पिजब हरेना हाई कोट ने हरेना सरकार और अन्य प्रतिवादियों को नोटिस जारी करते हुए जवाब दाखिल करने को आधिश जिया है याचिका दाखिल करते हुए संस्ता यूथ फोर एक्वालिटी ने बताया कि सुप्रीम कोट की कई पिट और स्विधानिक पिट तैकर चुकी है कि आरक्षन की कुल सीमा 50 पिशे से अधिक नहीं हो सकती इंदरा साहनी मामले में सुप्रीम कोट में नोट जजों की खंड पिट ने इस विशे को लेकर स्पष्ट आदेश जारी किया था इस दिन सबके बाब चुध हरेना सरकार पिछला वर्गा दिनियम 2016 लेकर आई थी इस दिनियम के आने के बाद परदेश पे कुल आरक्षन 57 प्रिश्ट हो गया जो निर्धारे से 7 प्रिश्ट अधिक है करणाल में चुना परचार सरगर्मिया तेज हो चुकी हैं और इसी को लेकर मुखे मंतरी नाइब सिंग सैनी लगा तरक करणाल में चुना परचार करने में चुटे हुए हैं आज भी मुखे मंतरी नाइब सिंग सैनी ने करणाल में चुना परचार किया और करणाल की लोगों के बीच पहुँचकर वोट की अपील की मुखे मंतरी नाइब सैनी ने कहा कि करणाल की जंता का भरपूर प्यार मिल रहा है मुखे मंतरी के आज करनाल में कई जगा पर कारेकर्म ढहने वाले हैं वहीं करनाल पहुंचकर जा मुखे मंतरी नाइप सिंग सेनी ने वोट की अपील की तो वहीं कारेकरताओं के साथ अगरवाल धरमशाला में बैठक भी की इस रण मुखे मंतरी ने मीडिया से बात्चित कर देखे करनाल के लोगों का जो सने प्यान आशिरवाद मिल रहा है मैं उससे अभी भूत हूँ और लगातार क्योंकि मुझे पर्देश के अंदर भी जाना पड़ रहा है पर्देश के साथ साथ बाहर के अन्य राज्यों में भी जाने का मुझे मोका मिला है और करनाल के लोगों का सहयोग आशिरवाद वो भरपूर मिल रहा है 25 माई को जब वोटिंग होगी करनाल के लोग बड़ी संख्या के अंदर बाहर निकल करके इस डबल इंजन सरकार के प्रति अपना वोट देंगे नरेंदर मोदी जी को यहां से बड़े मेंड़ेट के साथ कमल का फूल खिलेगा मनवरलाल जी दिल्ली में लेकर के जाएंगे और एक कमल का फूल चंडीगड में जाएगा भारी लोगों के अंदर उत्सा भी है सरकार ने जो काम किये है गरीब के मजबूती के लिए काम किया है किसान के लिए काम किया है महिलाओं के लिए काम किया है युवाओं के लिए काम किया है नरेंदर मोदी जी के नेत्रितों में ये देश आगे बढ़ सकता है ये कॉंग्रस या राहूल के नित्रितों में देश आगे नहीं बढ़ सकता ये हुड़ा साव तो वैसे हाथ पैर मार रहे हैं क्योंकि दल के अंदर जिंदा रहना है और इस कारण से वो आते हैं पर उतु लोग इनकी नीतियों के इनके विचारों को वो लाइक नहीं कर रहे ह ये अपने आप तो कुछ भी करें उसको पर कोई बोलता नहीं कॉंग्रस सासित प्रदेश के अंदर अगर बेटी के उपर दुराचार हो जाता है तो प्रियंका वाडरा गांधी के मूँ के उपर भी ताला लग जाता है और जितने गमंडिया गठवन्दन के लोग उनके कोई बोलने के लिए त्यार नहीं है ये इनके दुरे चेहरे हैं भारती जंदा पारटी के करनाल लोकसवा परतियाशों और पूरो मुख्यमंती मनहोलाल का पानिपत के सेक्टर 25 में अभी नंदन समारों का आयजन किया गया पूरो मुख्यमंती मनहोलाल के पहुंचने पर निवर्तमान मेर अवनीत को और ओएस्ट्री डाक्टर प्राबरीन सिंग और हज़ारों की संख्या पे पहुंचे लोगों ने फूलों की बच्छार करके उनका हार्दी का भी नंदन किया वंच पर पानिपत की वभीनिस समाजविक धार्मिक और राश्वितिक हस्तियों ने पहुंच कर मनहोलाल का शौल बुके और गदा और कलबार विंट कर समानित किया इस सबसबर परदेश के पुरव मुख्यमंत्री और करना लोग सबापरत्याशी मनहोलाले कहा कि हम गुरूं को मानने वारे लोग हैं गुरूं के सहयोग से पानिपत की धरती पर जो बड़े स का सनमान करता हूं क्योंकि जो नोने बाबा बंदा सिंग बादर जी के तियास को यहां कायम किया और चार सो साला जो गुरूत एक बादर जी का पानिपत में मनाया हुई त्यासी का पूरे देश में कोई निकैस पाया इसलिए आज हमें इस बात की बड़ी कुशी है कि हमें किसान अंदोलन को 30 दिन पूरे हो चुके हैं लेकि स्थिति जस्की तस्बनी हुई है 17 अपरेल से शुरू हुए अंदोलन को लेकर 6000 के करीब ट्रेनों का संचालन पर भावित हो चुका है इस दुरान 2017 ट्रेनों को पुरन तोर पर रदकर कर दिया गया और वहीं 2043 ट्रेनों को बदले मार्ग से और 394 ट्रेनों को बीच रास्ते रदकर के पुरे संचालिक किया गया जबकि 690 माल गाडियों को बदले मार्ग से गंतवे की तरफ भेजा गया तरसलम बाला सानेवाल रेल्ड सैंक्शन पर ही शंबू रेलवे स्टेशन के नजदीक रेलवे लाइन पर किसान टटे हुए हैं। इसका अंडेल यातरी घंटों स्टेशनों पर इंतजार के लिए मचपूर है। अब देखना ये है कि कब इस समस्य का समाधान होता है और फिर पूरफ की तरह सभी ट्रेनों का संचालन कब शुरू होता है। को चुका है और मॉबाइल टावर से उपकर्ण चोरी करने वाला ये गिरो हर्याना और रादस्तान समयत कई राचों में वारदातों को अंजम दे चुका है। पुलिस ने चोरी के वारदातों वाले स्थान के पुलिस से संपर्क सादना शुरू कर दिया है। आरोपियों से पुलिस ने वारदातों के असली मास्टर माइंड पहले मॉबाइल टावर लगाने वाले कमपनी में काम कर चुके हैं। और इन्हें चानकारी थी कि मॉबाइल टावर से उपकर्ण काफी महगे बिखते हैं। आरोपियों के बाद सामान को पलवल में सोनु नाम के कबाड़ी को बेशते थे आरोपियों ने पानिपत, असंद, गोहाना, मानेसर, पलवल, गुरुग्राम, जजजर, पतेहावास समय दो दरजन से ज्यादा टावरों के उपकर्ण चौरी का मामला सामिल लाएक रहे खिलाफ पुलिस ने वभी नधाराओं के तहट मामला दर्ज कर लिया है और पकड़े के अरोपियों को आज पॉर्ट में पेश किया गया है। पुलिस चलाई उजरन सुमीत को कई गोलियां लगी थी और इसे बीच वहां मौचूद एक रिक्षे वाले को भी गोली लगी थी। पुलिस ने इन आरोपियों को पकड़ने के लिए इन पर इनाम भी रख दिया था दोनों आरोपियों की पहचान बताने वाले को 50,000 और से गिरफकार का लिया ये एरोपी यूपी बागवत के रहने वाले हैं दोनों बाई हैं इन पर पहले भी कई मामने दर्जह और इनके पास विदेश्य थ्यार थे दोनों को एस्टेफ रिमांड पर लेगी और फिलहाल एस्टेफ के चांच चारी है तीज चार अपरेल का मामला थाया शाम को एक बुलेट सवार यूपक पर दो अग्यात यूपकों ने हलमेट डाले वे थे जो उन्होंने फाइरिंग करती थी जिसमें एक उस यूपक को तीन-चार गोलिया लगी थी साथ में एक इरिक शवला जाद उसको भी गोलिया लगी जो हमारे इन्फर्मर ने बताया कि दो इस तरह के यूपक हैं इस हुलिया के यूपक हैं जो शायद इस वार्दात में भी इनवोल्व हैं प्लस वाज किसी आइलिट सेंटर पर फाइरिंग भी करने वाले हैं जिनको काबू किया उनके कभजे से हमने दो वेपन एक तो पेश किया जाकर डिटेल में पूरी इन्वेस्टिकेशन की जाएगी इससे पहले भी आपाइज जाएगी जैपूर में एक लूट के मुगदमे में पहले आल्रेडी अप्सकूंडिंग चल रहे हैं फतेहबाद की धावी वबनपूर में किसान ने रंजिश के चलते खेट में फसल के अफशेशों में आग लगा दी आग ने पास की एक धानी को भी अपनी चपेट में ले लिया जिससे लाखो रुपे का सामान चल कर राख हो गया सुचना पाकर पुलिस और दमकल विभा की टीम मौके पर पहुंचे और कड़ी मुशकत के बाद आग पर काबू पाया गया पुलिस ने पेड़ित किसान की शिकायत पर केज़र्ज कर जाश शुरू कर दी है पुलिस मामले में चल आरोपी को काबू कर पूस्ताच करेगी धानी वबनपूर निवासी रमनप्री सिंग और किर्णपाल सिंग ने बताया कि गाउं के ही गुर्णाम सिंग का खेट उसके घर के साथ है और वे उसके साथ काफी समय से रंचिश रखे हुए है उन्हें परिशान करने के बहाने ढूंटा रहता है रमनप्रीते का कि गुर्णाम सिंग ने सरकारी नेमों की उलंगना करते हुए और उन्हें नुकसान पहुचाने के लिए अपने खेट में फसल के अफशेशों में आग लगा दी और खुद अपने खेट में जाकर खेट क जोतने लगा पुर्णाम सिंग द्वारा लगाए गई आग धीरे धीरे उनके घर तक पहुंचके और आग से उसके दो गोबर गेस प्लांट करीब 50 कुएंटर लकडी नबे ट्रॉली तूडी चलकर राख हो गई आग से उसे लाखों का नुकसान हुआ है तो ये थे हर्याना के समाचार और ने समाचारों के साथ फिर से हाजर होंगे तब तक के लिए देखते रहिए चरदी कला टाइम टेवी और अब मुझे दीज़े जासत धन्यवाद